उसेटी इंडिया पुलिस पर बड़े बड़े पत्थरों से धावा बोला गया था लेकिन हालाद तब आउट अफ कंट्रोल हो गये थे जब लोगों की भीड़ने बनभूल पुरा ठाने को गेर कर पत्राव शुरू कर दिया था उस दोरान पुलिस की कई गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया था देखते ही देखते आग की लप्तों ने वहां कोहराम मचा दिया सिर्फ पुलिस की गाड़ियां ही नहीं बलकि आरोप है कि उपद्रवियों ने कई दूसरी गाड़ियों में भी आग लगा दी थी आगजनी की इस घटना से पहले अवैद मदरसा तोड़ने पर कुछ महिलाएं पुलिस से उलज गई थी बाद में हालात संभालने के लिए पुलिस को उन पर लाठी चार्ड तक करना पड़ा लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था वैसे वैसे पुलिस की मुसीब्तें भी बढ़ती जा रही थी योकि अवैद मदरसे को गिराने की खबर जैसे ही इलाके में फैली वहां की गलियों में लोगों की भारी भीड जमा हो गई थी देखकर ऐसा लगा जैसे लोगों की भीड मदरसे की तरफ दोड़ पड़ी हो आलंकि पुलिस ने भीड को रोकने के लिए गलियों के आगे बैरिकेड लगा दिये थे और दावा किया गया कि इसी वज़े से भीड में शामिल लोगों का घुस्सा साथ में आस्मान पर पहुंच गया आरोप है कि उपद्रवियों ने अवैद मदरसे के पास पुलिस की टीम पर चारों तरफ से घेर कर पत्राव किया था आरोप यह भी है कि पुलिस करगियों पर पेट्रोल बम से हमला किया गया था इसका एक दरा देने वाला वीडियो भी सामने आया और उस वीडियो में लोगों की भीड पुलिस पर पेट्रोल बम फेंकती दिखाई थी देखकर ऐसा लगा जैसे महां आस्मान से पत्रों के साथ पेट्रोल बम की बारिश हो रही हो इंसा के इस भायानक वीडियो में एक उपद्रवी हाथ में पेट्रोल बम लेकर आगे बढ़ता नजर आया थोड़ी दूरी तक आगे बढ़ने के बाद उसने उस पेट्रोल बम को पुलिस वालों की तरफ फेंक दिया जबकि दूसरे लोग पुलिस पर बेहसाब पत्थर फेंकते रहे वीडियो में पूरी सड़क पत्थरों से पटी नजर आई इस दोरान वहां कुछ लोग ऐसे भी दिखे जो पत्राव और पेट्रोल बम फेंक रहे उबद्रवियों को उन्ही की भाशा में जवाब देते दिखाए दिये आरोप ये भी है कि उबद्रवियों ने पुलिस पर गोलिया भी चलाई थी बात में हिनसा का ये वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो गया लेकिन अवैद मदर्से को गिराने से भढ़की हिनसा का ये एक लौता वीडियो नहीं रहा बलकि कई ऐसे वीडियो सामने आये जिनकी जाच की जा रही है इसके लावा पुलिस वीडियो में दिखने वाले उबद्रवियों की पहचान कर उनके खिलाव कड़ी कारवाई में जुड़ गई और हल्दवानी के बनबूल पुरा थाना के लाके में ये हिंसा इसलिए भड़की थी कि जब नैनी ताल हाई कोट के आदेश पर प्रशासन ने एक अवैद मदरसे को तोड़ने की कारवाई शुरू की फुलिस के मताबिक वो मदरसा करोणों की सरकारी जमीन पर अवैद तरीके से बना गया थी और उसे अटाने के लिए प्रशासन की तरफ से नोटिस भी दिया गया था लेकिन इसके बाद भी मदरसे को सरकारी जमीन से नहीं अटाये गया इसी वज़े से एक रोज पहले प्रशासन की एक टीम मदरसा अटाने के लिए वाँ पहुँची थी लेकिन जैसे ही बुल्डोजर से मदर्से को तोड़ने का काम शुरू किया गया वहाँ अचानक हिंसा बढ़क गई थी पुलिस वालों से धक्का मुक्की के बाद उन पर पत्थरबाजी शुरू कर दी गई थी बाद में लोगों की भीड को तितर वितर करने के लिए पुलिस ने लाटी चार्ज किया और आंसु गैस के गोले भी छोड़े जिले की डीम बंदना सिंग के मुताबिक हल्दवानी के अलग-अलग इलाकों में पिछले कई दिनों से सडकों और चोराहों को चोड़ा करने के लिए अतिक्रम्न हटाने का अभियान चला जा रहा है इसी कड़ी में अवैद मदर्से पर भी कारवाई की गई थी लेकिन इसके बाद भी उपद्रवियों की बीड ने पुलिस पर हमला कर दिया थी आरोप है कि ठाने में लोगों की बीड ने कुछ पुलिस वालों को जिदा जलाने तक की कोशिश की थी और प्रशासन का आरोप है कि अवैद मदर्सा गिराने पर भड़की हिंसा अचानक नहीं हुई बलकि पूरी प्लैनिंग के साथ पुलिस को निशाना बनाया गया था जानकारी के मताबिक अवैद मदर्से को गिराने के लिए प्रशासन की तरफ से 30 जनवरी को नोटिस जारी किया गया था और नोटिस देने के बाद प्रशासन की तरफ से उस पूरे इलाके पर नज़र रखी गई थी क्योंकि प्रशासन को इस बात की आशंका पहले से थी कि अवैद मदरसे को हटाने के दोरान वहां हिंसा बढ़क चकती है प्रशासन का ये भी दावा है कि मदरसे को गिराने के लिए नोटिस जारी किये जाने के बाद से ही पुलिस पर हमले की तैयारी शुरू कर दी गई थी बाकायदा प्रशासन ने एक प्रेस कांफरेंस कर इस बात की जानकारी भी दी कि 30 जनवरी तक मकानों की छटों पर पत्थर जमा नहीं किये गए थे लेकिन इसके बाद प्लान के तहट पत्थर जमा करने का काम शुरू किया गया लेकिन जब एक रोज पहले पुलिस और नगर निगम की टीम अवैद मदर्से को हटाने के लिए पहुँची तो उफद्रवियों ने पूरी टीम को चारों तरफ से घेर लिया था इसके बाद मकानों की छटों से उन पर पत्थरों की परसात कर दी गई थी इसी वज़े से प्रशासन की तरफ से ये दावा किया गया कि पहले से ही हिंसा पहलाने की प्लैनिंग की गई थी तो कि इस दोरान पुलिस और प्रशासन की तरफ से किसी को उक्साने की कोशिश नहीं की गई बलकि आखरी वक्त तक बवाल कर रहे हैं लोगों को समझाने की कोशिश की गया लेकिन इसके बाद भी अवैद मदर्से को गिराय जाने से नाराज भीड़ने वहां जम कर तांडव किया था आरोफ है कि उपद्रवियों ने बनभूल पुरा थाने को ही आग के हवाले कर दिया था और उसी वज़े से वहां हाहाकार मच गया था क्योंकि दावा किया गया कि जिस वक्त थाने में आग लगाई गई थी उस दोरान वहां कई पुलिस कर्मी मौजूद थे आरोफ है कि उपद्रवियों ने उन्हें थाने के अंदर ही जिन्दा जलाकर मारने की कोशिश की थी हिंसा के बाद महां से जो तस्वीरे सामने आई उनमें बनभूल पुरा थाना बुरी तरहा जला हुआ दिखाए दिया थाने के अंदर और बाहर हर तरफ तबाही के निशान नजर आया पुलिस स्टेशन के बाहर तो हिंसा में जली हुई गाडियों का पहार दिखाए दिया उपद्रवियों ने सिर्फ थाने को ही अपना निशाना नहीं बनाया बल्कि आसपास के कई मकान भी हिंसा की भिंट चड़ गए हर तरफ सिर्फ बरबादी का मंजर ही दिखाई दिया हिंसा भढ़कने के बाद प्रशासन ने अगले आदेश तक पूरे जिले में कफ्यू लगा दिया मामले की गंभीरता को देखते हुए शहर के बनभूलपुरा इलाके को चावनी में तब्दील कर दिया गया यही नहीं सुरक्षा पुखता करने के लिए पैरा मिलिटरी की चार और पी-ए-सी की दो कंपनियां भी उस इलाके में तनात कर दी गई ताकि वक्त रहते किसी भी तरह के हालात से निप्टा जा सके इस बीच बीजेपी सांसद और उत्तपदेश के पूर बीजीपी ब्रिजलाल ने आशंका जताई की हल्दवानी हिंसा के पीछे प्रतिबंदित संगठन पी-ए-फाई यानि पॉप्पुलर फ्रंट ओफ इंड बोल दिया थी इसी वजए से बीजेपी सांसद और उत्तपदेश के पूर्ग डीजीपी ब्रिजलाल ने आशंका जताई कि हिंसा भढ़काने के पीछे प्रतिबंदित संगठन और कट्टरवादी संगठन पी-ए-फाई का दिमाग हो सकता है अलद्वानी में हुई इंसा पर तो आएमसी यानि इत्तिहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष तौकीर रजा ने भढ़काव भाशन दे दिया अब किसी बुल्डोजर को बरदाश नहीं किया जाएगा हमें कानूनी अधिकार है अगर हमारे उपर कोई अमलावर होता है तो हम उसको चार से मार दे अपने इस बयान में उन्होंने आवैद मदर्सा किराने पर हुई हिंसा के लिए उत्तरा खंड के मुक्यमंतरी पुषकर सिंग धामी को जिम्मेदार ठेरा दिया और इन सब के बीच मुक्यमंतरी पुषकर सिंग धामी ने हल्दवानी पहुँचकर हिंसा में घायल लोगों से मुलाकात की उनका हाल जाना बता गया कि इस दोरान वहां मौझूद कुछ घायलों ने मुक्यमंतरी के सामने अपना दर्द भी बया किया और ये बताने की कोशिश की कि कैसे उपद्रवियों ने उन पर हमला किया था गायलों के मताबिक लोगों की भीड़ने पत्थरों के साथ कांच की बोतलों से उन पर धावा बोला था इस घटना के 24 घंटे के अंदर राजिक के मुक्यमंतरी पुषकर सिंग धामी हल्दवानी पहुँच गए उन्होंने अवैद मदर्सा गिराने के बाद भड़की हिंसा में घायलों से भी मुलाकात की इसका जो वीडियो सामने आया उसमें मुक्यमंतरी घायलों से उनका हालचाल पूछते नजर आये बाद में उन्होंने आरोपियों पर कड़ी कारवाई का भरोसा भी दिया इस दोरान न्यूज 18 की टीम ने नगर निगम के घायल करमचारियों से बातचीत की बातचीत में उन्होंने दावा किया कि हिंसा भढ़कने के बाद लोगों की भीड उनकी जान लेने पर आमादात इस मामले में पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफतार कर लिया इसके अलाबा पुलिस CCTV वीडियो की जांच कर दूसरे आरोपियों तक पहुँचने में जुड़ गए झाल झाल